बिजली कटोती को लीकर किसानों ने नेताओं संग लगाया जाम। इंदरगण ग्वालियर मार्ग किया पूरी तरहा से बंद चार गंटे लगा रहा जाम। सेवड़ा और बिजली विभाक के दिकारियों के आश्वासन के बाद खुला जाम। इंदरगण में बिजली कटोती से परिशान किसानों ने करीब चार गंटे तक अंदोलन करते हुए दत्या सेवड़ा मार्ग और ग्वालियर मार्ग पूरी तरहा से बंद कर दिया था। जा नहीं जाकर किसानों ने सडक पर लगाये टेक्टे टॉली हटाय और अंदोलन को समाप्त किया। विजली कटोती से परिशान गरीब करीब एक दरजिन ग्राम के हजारों किसानों ने आमाद्मी पार्टी नेता संजेदुबे कॉंग्रेस कमेटी के जलाओ पादियक्ष केश सिंग्यादव और बेस्पी नेता लाखन सिंग्यादव के साथ मिलकर बिजली विभाक के दिकारियों की मनमानी और पशपात पूर्ण कारिवाही से नारास होकर अंदोलित करते हुए सलक पर चाम लगा दिया है। आक्रोशित किसान टेक्टे टॉली विभर कर आए और अप भाजपा नेता के ग्राम दभैरा में पूरे समय लाइट दे रहे हैं। लेकिन बिजली विभाक के दिकारी हैं कि आठ से दस घंटे भी नियमित लाइट नहीं दे पा रहे हैं। बिजली का टौती से परेशान किसानों ने इंदर गड के गवालियर चोराहे पर जाम लगा रखा। अंदूलित किसानों की मांग थी कि जब तक कोई वरिष्ट दिखा रही ही धरनायसल पर नहीं आएगा तब तक अंदूलन चारी रहेगा। किसानों के आंदूलन और जाम लगाने के सूचना मिलते ही बुलिस बल धरनायवरदर्शन कर रहे किसानों को समझाने और किसानों की मागों का समर्धन किया। इसको काफी मशक्कत करने पड़ी।